Hi, welcome to career study, this is Sandeep Kumar और आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा एक और सेशन। तो फिलहाल जो है सेकंड शिफ्ट के जो भी क्वेश्चन है उनको हम सॉल्व करेंगे, देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे सेकंड शिफ्ट में। तो जो भी हमारे साथ हैं सभी को मेरी तरफ से वेरी वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं सभी? साउंड जो है वो क्लियर है या नहीं? कोई प्रॉब्लम अगर साउंड में हो तो मुझे बताएंगे, देन स्टार्ट करते हैं सेशन को। चलिए, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। कैसे हैं? Good evening, good evening. Sound जो है वो क्लियर है या नहीं? कोई प्रॉब्लम अगर साउंड? चलिए, सो साउंड तो ठीक है। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं कि अगर किसी ने लाइव आना है तो वो लाइव आए, देन स्टार्ट करते हैं फिर सेशन को। तो चलिए, okay, good evening, good evening, जय हिंद, जय हिंद। सो फिलहाल जो है AFCAT 2 2021 के जो Maths and Reasoning के जो भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनका हम सॉल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि सॉल्व करेंगे उन क्वेश्चंस को, देखेंगे। तो फिलहाल जो है 15-16 क्वेश्चन मेरे पास मैथ्स के हैं और बाकी वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं। आ, दो, एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिनकी वैल्यूज अभी थोड़ी कंफर्म नहीं है, या फिर एक क्वेश्चन ऐसा है थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि क्या है, अदरवाइज बाकी क्वेश्चन जो है वो अभी सॉल्व हो जाएंगे। तो लाइक कर लीजिएगा सेशन को और शेयर जरूर करना है बाकी सभी के साथ, क्योंकि सॉल्यूशन जो है वो आपको यहाँ पे सारे के सारे मिल जाने वाले हैं और ओरिजिनल क्वेश्चन जो है वो मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1। आ, सो देखिए ये क्वेश्चन था हमारे पास, ठीक है। बाकी बताते रहना अगर कुछ वैल्यूज में किसी को भी चेंज लगे, क्योंकि जिन्होंने भी, आ, पेपर दिया होगा उनको पता होगा, सो वो बता दीजिएगा कि इसमें थोड़ा चेंज है। अदरवाइज क्वेश्चन इस तरह से है कि तीन दोस्त हैं, अनु, ललिता एंड हिमांशु, दो अलग-अलग सिटी से हैं। अब अनु और ललिता जो है वो क्या करते हैं, सिटी ए से हैं और हिमांशु जो है वो सिटी बी से है। सिटी ए टू बी जो है वो 1080 माइल्स हैं and Lata at 6 A M left city A and same time Himanshu city B. Speed of Lata and Himanshu is 60 and 120 miles per hour. So they all meet at this place. So when should Anu left city A with 90 miles per hour? तो हमें बताना है कि अनु को कब जो है वो सिटी ए जो है वो लेफ्ट करनी चाहिए, सो दैट कि वो सब जो है वो इकट्ठे एक ही टाइम पे मिले। <coughs> तो देखो क्या करना है आपने, किस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं वो हम देख लेते हैं। तो आपको बेसिकली करना क्या है, बहुत ही सिंपल सी बात है। आप क्या करेंगे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ कर दूँ एक डायग्राम के थ्रू, सो ये हमारे पास है सिटी ए और ये है सिटी बी। तो यहाँ पे एक तो है लता, लता की जो स्पीड है वो 60 की है, और एक अनु है 90 की स्पीड है, और यहाँ पे हिमांशु है जिसकी 120 की स्पीड है। तो 6 बजे जो है वो 6 ए एम पे लता भी चलती है और हिमांशु भी चलता है 6 ए एम पे। तो अगर वो आप चलेंगे तो कितने बजे वो मिलेंगे? तो लता एंड हिमांशु की अगर मैं बात करूँ सो उनको टाइम कितना लगेगा मिलने में? सो 1080 का टोटल डिस्टेंस है, ठीक है, कितना डिस्टेंस है 1080 का, और अपोजिट डायरेक्शन में तो स्पीड ऐड हो जाएगी, यानी कि 6 घंटे लगेंगे उनको आपस में मिलने में। तो अब आप ये समझो कि 6 घंटे में वो होंगे कहाँ पे। सो इन 6 आवर, ठीक है, इन 6 आवर लता जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो लता का अगर हम डिस्टेंस देखते हैं तो वो कितना आ जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे मैं डिस्टेंस लिख सकता हूँ स्पीड इनटू टाइम। तो जो लता है उसकी 60 की स्पीड है और सिक्सटी आर, सिक्स आवर में वो 360 किलोमीटर कवर करेगी, यानी कि जहाँ पे भी वो आपस में मिले होंगे वहाँ तक 360 किलोमीटर है लता वाली साइड से। तो अनु को कितना टाइम लगेगा उतना डिस्टेंस कवर करने में, 360 कवर करने में 90 की स्पीड से 4 आवर लगेंगे। अब देखो यहाँ पे हमें ये कहा है कि उनको एक ही टाइम पे मिलना है, तो वो मिले कब होंगे? सो लता जो है वो डेस्टिनेशन पे कब पहुँची होगी? 6 ए एम पे चली थी, 6 घंटे और लगे थे, यानी कि 12 नून पे, ठीक है। तो इसी सिमिलर वे से आप क्या बोल सकते हैं कि अनु जो है, अगर अनु को 12 पे पहुँचना है और 4 घंटे में वो पहुँचना चाहती है तो उसको 8 बजे निकलना पड़ेगा ना, क्योंकि 4 घंटे लगेंगे उसको, अनु को 4 घंटे लगने हैं वहाँ पहुँचने में जहाँ पे वो आपस में मिल रहे हैं, और 4 घंटे में अगर पहुँचना है और 12 बजे पहुँचना है तो 8 बजे चलना पड़ेगा, तभी पहुँच पाएँगे, ठीक है। चलिए, सो आई होप ये क्लियर होगा। सो ये आपका आंसर आना था, लाइक कर लीजिएगा सभी सेशन को। चलिए, thank you, thank you, good evening. So I hope ये क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 2, हमें कहा है कि बैट्समैन है, batsman has certain average in 9 innings, तो मान लो 9 इनिंग है, एक्स का एवरेज है। अब टेंथ इनिंग में, टेंथ इनिंग में 100 रन बनाए और एवरेज जो है वो 8 रन से इंक्रीज हो गया, तो 10 इनिंग का एवरेज कितना हो गया, एक्स प्लस 8 हो गया। सो नाइन एक्स टोटल स्कोर है, यहाँ तक, यहाँ तक हो गया ten into x plus eight, और इसमें बस इतना ऐड हुआ है, 100 ऐड हुआ है, तो नाइन एक्स प्लस हंड्रेड जो है वो कितना आ जाएगा, ten into x plus eight आ जाएगा। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 20। हमसे पूछा है न्यू एवरेज कि न्यू एवरेज कितना है। सो अगर आप देखेंगे तो न्यू एवरेज कितना आ जाना है यहाँ से, एक्स प्लस एट यानी कि 28। So it should be 28। सो ये आपका आंसर बन जाना है। गुड, क्लियर है सभी को? So it should be 28। I hope ये भी क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट वन, आ, आकाश जी लेवल जो है वो ठीक था, नॉर्मल था। Shift 1 भी इजी था, मतलब इजी दो तीन क्वेश्चन थे ऐसे जो बोल सकते हैं मॉडरेट से जिनमें कैलकुलेशन था। Shift 2 में भी ऐसा ही है, मतलब ठीक ही है। अभी मेरे पास दो तीन क्वेश्चन आए भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 3 है, देखो कितना बेसिक क्वेश्चन है। ए किसी काम को 30 डेज में करता है, बी किसी काम को 20 डेज में करता है, तो अगर वो दोनों काम करेंगे तो 30 से 2, 20 से 3, तो दोनों मिलके कितना टाइम लगाएँगे, 60 अपॉन में 5, यानी कि 12 आवर लगाएँगे वो। ठीक है, सो 12 आवर लगाएँगे। सो I hope ये भी क्लियर होना चाहिए। 8:15 नहीं होगा, देखो जो मेरे पास वैल्यूज हैं उस हिसाब से हमारे पास 8 ही होना है, बाकी कुछ भी वैल्यूज में फर्क लगे, चेंज लगे या फिर कुछ और लिखा हो तो मुझे बताइएगा, फिर उसके अकॉर्डिंग रहेगा। मेरे पास जो वैल्यूज हैं उस हिसाब से 8 ही आंसर था पहले क्वेश्चन का। ओके नेक्स्ट वन, अब देखो एक और क्वेश्चन है बहुत ही आसान। ए किसी काम को 18 डेज में करता है, बी किसी काम को 9 डेज में, सी किसी काम को 12 डेज में। आपने एलसीएम लिया 36, 18 से 2, 9 से 4 और 12 से 3। हमें क्या कहा है कि बी और सी जो है वो काम शुरू करते हैं लेकिन 3 दिन बाद वो छोड़ देते हैं। तो बी और सी जो है वो 3 दिन में कितना काम करेंगे? सो देखो टोटल कितना है, 36 है। अब उन्होंने 3 दिन में कितना करा, 4 और 3, 7 के हिसाब से 21 कर दिया। सो बचा कितना, बचा है 15। करना किसने, ए ने करना है, तो ए 15 यूनिट कितने दिन में करेगा, सेवन एंड हाफ में कर देगा। ठीक है, सो ये हमारे पास पॉइंट बन जाना है। सो I hope ये भी क्लियर होगा। सो बहुत ही ज्यादा साधारण सा क्वेश्चन। नेक्स्ट वन, चलिए, सो अगला क्वेश्चन है, साथ साथ में कमेंट में बताता, बताते रहिएगा जो भी आपके पास वैल्यूज आएँगी, जिस भी तरह से आपके पास वैल्यूज होंगी तो मुझे बताते रहना है। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 5 है। सो क्वेश्चन नंबर 5 में कहा है कि an article cost 125 with 2 successive discount, it cost 85, if second discount is 11%, find first discount. So थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, 125 है, पहला डिस्काउंट मान लो डिस्काउंट देने के बाद आप एक्स परसेंट पे बेच रहे हो, दूसरा डिस्काउंट आप 89% पे बेच रहे हो, 11% का डिस्काउंट है, तब जो वैल्यू आई है ना वो 85 आई है। सो इसको सॉल्व करके एक्स होप सो की है, आपके पास कितना आएगा 76.4। Then आपके पास डिस्काउंट जो है वो डिस्काउंट जो आएगा आपके पास वो आ जाएगा कितना, 23.6 के अराउंड है। तो देख लीजिएगा ऑप्शन किस तरह के थे। ठीक है, सो जो भी ऑप्शन थे उस हिसाब से चेक कर लीजिएगा। सो I hope ये भी क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट वन, ऐसे ही आएँगे सूरज जी, ऐसे ही आएँगे, सिंपल ही आएँगे, टेंशन नहीं लेनी है। अगला क्वेश्चन आया था क्वेश्चन नंबर 6, देखो अगेन बहुत basic question, speed of stream 2 है, मतलब y की वैल्यू 2 है और, uh, स्टिल वाटर में 6 है, तो यानी कि x की वैल्यू 6 है, तो डॉल्फिन जो है वो a से b जाती है और b से ये वापस आती है।
तो डाउनस्ट्रीम में स्पीड कितनी आएगी? सिक्स और टू एट, और अपस्ट्रीम में स्पीड कितनी आएगी? सिक्स माइनस टू फोर। तो एवरेज स्पीड क्या होगा? Two into downstream into upstream upon में डाउनस्ट्रीम प्लस अपस्ट्रीम, यानी कि two into eight into four upon में एट प्लस फोर। तो इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास? सो, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास two into eight into four upon में ट्वेल्व। सो दिस इज टू से सिक्स, टू से थ्री एंड टू से टू, यानी कि सिक्सटीन अपॉन में थ्री। ठीक है, सो दिस इज सिक्सटीन अपॉन में थ्री। चलिए, सो आई होप ये भी क्लियर होगा। वेरी गुड। सो ये हमारे पास वैल्यू बन जाएगी। तो इस तरह से आप कर सकते हैं क्योंकि अगेन बेसिक वैल्यूज हमें गिवन है। अगला क्वेश्चन है, हाँ 5.33 बिल्कुल सही आंसर है अगर ऑप्शन में 5.33 था इस तरह से। अगला क्वेश्चन है question number seven, difference between simple interest and compound interest three year 15.50 rate 10% है तो सम कितना होगा? तो आपको पता है कि डिफरेंस का फॉर्मूला क्या है, प्रिंसिपल इंटू रेट का स्क्वायर 300 प्लस आर अपॉन में 100 का क्यूब। सो यहां से अगर मैं वैल्यू पुट करता हूं 15.50 है is equal to principal into 10 into 10 into 310 upon में 100 का क्यूब, मतलब 100 इंटू 100 इंटू 100। तो <coughs> कितना आ जाएगा प्रिंसिपल 500। ठीक है, सो प्रिंसिपल कितना आ गया 500। वेरी गुड। नेक्स्ट हमारे पास था क्वेश्चन नंबर एट था, हमें कहा है कि एक फैमिली है जिसमें टू ग्रैंड पेरेंट्स हैं, two parents and three grand children है। The average of last time, last जो सेट हुआ था उसकी पीडीएफ में था ये क्वेश्चन, और average age of the grandparents is 67, that of the parents is 35 and that of the grandchildren is 6। So whole family का एवरेज कितना होना है? तो देखो क्या कर सकते हैं आप यहाँ पे, दो ग्रैंड पेरेंट्स हैं 67 का एवरेज है, प्लस दो पेरेंट्स हैं 35 का एवरेज है, प्लस तीन ग्रैंड चिल्ड्रन है 6 का एवरेज है, अपॉन में टोटल फैमिली में मेंबर हो गए 7, तो ये कितना बन जाएगा आपके पास? So this is 134 plus one, sorry 70 plus 18 upon में 7, तो ये आ जाना है आपके पास 222 अपॉन में 7, यानी कि कितना आंसर आया 31 into five by seven. So this is the answer. ठीक है, तो ये बन जाएगा हमारे पास 31 into five by seven. Clear है? Three hundred and fifty, thirty one into five by seven. Okay good.
नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, आंसर याद था, very good. Question number 9 है, <clears throat> 5 senior citizens have age 65 plus. अब I don't know कुछ ऐसा ऐसा था, मतलब सीनियर सिटीजन्स हैं, देन 40 यंगस्टर है, 20 से 30 की एज के हैं। Each youngster get 15% of the total youngster and each senior citizen get 20% of the total youngster. Coupon इनको इतने मिलते हैं, वो थोड़ा सा लाइन इधर उधर हो जाए तो समझ लेना। मतलब बोलने का मतलब ये है कि 5 सीनियर सिटीजन है <clears throat> और 40 जो है वो यंगस्टर है। अब 15% जो है हर एक यंगस्टर को 15% ऑफ टोटल यंगस्टर जो है वो हमारे पास कितने मिलते हैं, कूपन मिलते हैं। और हर एक सीनियर सिटीजन को 20% ऑफ द टोटल यंगस्टर जो है उनका हमें कूपन मिलते हैं। तो टोटल कूपन कितने होंगे? अब देखो पहले तो 5 सीनियर सिटीजन है, ठीक है, 5 सीनियर सिटीजन है और हर एक सीनियर सिटीजन को आ, कितना मिलता है, जितने भी यंगस्टर हैं उनका 20% मिलता है, प्लस 20 जो है, सॉरी 20 नहीं है 40 है ये, <clears throat> 40 जो हमारे पास यंगस्टर्स हैं उनको क्या मिलता है, 40 का 15% मिलता है। सो इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना आएगा ये 40 ये बनेगा, और इसको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये बन जाएगा 240, यानी कि 280 is the final answer. So basically ये कहा हुआ था, मतलब इसमें एक वर्ड मिसिंग हो गया, तो ये कहा हुआ है कि हर एक यंगस्टर को 15% of the total youngster coupon मिलते हैं और हर एक सीनियर सिटीजन को 20% ऑफ द टोटल यंगस्टर जो है वो कूपन मिलते हैं। तो टोटल कूपन जो है वो कितने हैं ये हमने बताना था। तो आई होप वो भी आप बता सकते थे, इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते थे। चलिए ठीक है, सो ये हमारे पास फाइनल वैल्यू बन जानी, सो 280 इज द फाइनल आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। अब इसमें वैल्यूज नहीं कंफर्म है, तो जिसको भी वैल्यूज याद होंगी मुझे वैल्यूज बता देना। कुछ ऐसा क्वेश्चन था कि सम जो है वो सिंपल इंटरेस्ट पे 2 साल में इतना बनता है तो 4 साल में कितना बनेगा, तो उस हिसाब से देख लेना, बता देना मुझे जो भी वैल्यू होगी, या तो कमेंट सेक्शन में बता देना या फिर टेलीग्राम पे career study जो है वहां पे जो भी आपको क्वेश्चन याद आएगा। अभी जो ये क्वेश्चन होंगे उनके अलावा क्योंकि 2-3 क्वेश्चन और होने हैं वो भी याद करके बताना जिनको भी याद आएंगे, जिनका ये वाला सेट था। क्वेश्चन नंबर 11 हमारे पास ये था, 2975 को डिवाइड करना है इस रेशो में, तो तीनों पार्ट क्या बनेंगे, तो 2975 का पहला पार्ट क्या बनना है 35 आउट ऑफ 85, दूसरा पार्ट क्या बनना है 2975 का 23 आउट ऑफ 85, एंड तीसरा पार्ट क्या बनना है 2975 का 27 आउट ऑफ 85। सो इनको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं फाइनल आंसर 137.40। हाँ, उस हिसाब से मुझे बताना, 84 था पहले ब्लैंक में, मुझे वो पूरा बता देना क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 ना पूरा बता देना मुझे, जिसे भी याद आ जाएगा सही से वो मुझे सेंड कर देना। मतलब इस पैटर्न का कुछ क्वेश्चन था। सो ये कितनी कितनी वैल्यू बनी है, this is 1225 and ये वाली 805 बनी है आपकी, और ये वाली बन जाएगी 945 अगर ये वाली वैल्यूज है इस तरह से। So this is the answer जो भी आपसे पूछा था। सो आई होप ये क्लियर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, ये तो सिंपल ही था, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 12 है, और रोटी मेकिंग मशीन जो है वो can make 24 rotis per hour. तो मशीन की जो कैपेसिटी है, एफिशिएंसी है, वो है 24 रोटीज बनानी पर आवर में। सो नाउ अब हमें कहा क्या है, हमें कहा है कि if it, it can make dinner of family in 6 minute, on other day due to mistake it make in 8 minute, so find the rate of machine this time. तो हमने ये बताना है 64 2 ईयर में 83 बनता है, ओके, तो 4 ईयर में बताना है। चलो देखता हूं मैं, ठीक है, बाकी अगर थोड़ा और हो कुछ तो मुझे बताना उसमें भी। सो, यहाँ पे क्या था, देखो अब हमें ये कहा है कि नॉर्मली 6 मिनट लगते हैं, बट जब खराबी है, जब कुछ मिस्टेक है, उस टाइम 8 मिनट लगते हैं। तो रेट ऑफ मशीन क्या होगा इस टाइम पे, यानी कि जब उसमें खराबी है, जब सही है तब तो 24 रोटीज बनती है पर आवर में। देखो जब वो ठीक है, ठीक है, मान लीजिए ए जो है वो करेक्ट वाली मशीन है, तो उसकी एफिशिएंसी है, उस वो जो खाना बना सकती है परिवार का वो 6 मिनट में बना सकती है। बी जो है वो वो वाली मशीन है जिसमें थोड़ी गड़बड़ है, तो वो 8 मिनट में बना सकती है। तो यहां से अगर मैं एलसीएम लूं 24 आएगा, 6 से 4, 8 से 3, so this is the efficiency. So आपको पता लग गया कि ए और बी का जो एफिशिएंसी है ना वो कितना है, वो फोर रेशियो थ्री है। तो इसकी वैल्यू कितनी है, 24 रोटीज बनाती है ये, इंटू 6 करके आया तो यहाँ पे भी इंटू 6 करो तो it should be 18। अगर ये क्वेश्चन था इस तरह से, बाकी चेक कर लेना जो भी क्वेश्चन था, मुझे क्योंकि एग्जैक्ट पता नहीं है कि ऑप्शन क्या थे या यही लाइन थी। जिस तरह से मेरे पास क्वेश्चन आया है this should be the answer, आपके पास फिर ये बन जाएगा, ठीक है। रेट मिनट में है, ये आर में रहेगा, नहीं उस वो तो फिर उसको तो कन्वर्ट सीधा कर सकते हैं ना, क्योंकि हमारे पास यूनिट के हिसाब से आ गई है, यूनिट एफिशिएंसी है तो फिर उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उसको आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो बेसिकली करा क्या, 6 मिनट 8 मिनट है, दैट्स इट। हमने एफिशिएंसी निकाला और एफिशिएंसी से हमें वैल्यू मिल जानी है। था 18 आंसर, ओके दैट्स इट। फिर यही आपके पास सेम क्वेश्चन था।
<clears throat> एक ये क्वेश्चन था, फ्रैक्शन चेंज करना था 15.121212 इस तरह से, तो इसको देखो मैं ऐसे लिख सकता हूँ 15 प्लस 0.121212 एंड सो ऑन, यानी कि 15 प्लस, आ, 0.12 बार, तो 15 प्लस 0.12 बार को मैं क्या लिखूँगा, 12 अपॉन में 99। तो इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास, 99 इंटू, आ, 15 प्लस 12, यानी कि ये आना था आपका, <clears throat> कुछ वैल्यू लिखी थी मैंने इसकी 1497 अपॉन में, मतलब जिस भी तरह से था, अब I don't know किस तरह के, अगर फ्रैक्शन पूछा है तो आपके पास 1497 अपॉन में 99 होगा, ठीक है। सो ऐसे था। अच्छा 5 पॉइंट था ये, तो 5 पॉइंट के अकॉर्डिंग कर लो फिर। सो ये बन जाएगा 5 प्लस 0.12 बार, तो ये बन जाएगा 5 प्लस 12 अपॉन में 99, तो ये कितना बन जाना है, प्लस 12 भी होने हैं, तो 5 2 7 9 1 से आपके पास 10 आ जाना है, 5 507 अपॉन में 99 आ जाना है, ठीक है। सो अगर आपके पास 15 की जगह ये क्वेश्चन 5.121212 एंड सो ऑन था, देन 507 अपॉन में 99 आपका आंसर आ जाना है, तो वो चेंज हो जाना है, फिर 5 की जगह 15 की जगह 5 आ जाएगा। क्लियर है फिलहाल ये भी, तो इट शुड बी 507 अपॉन में 99, ठीक है। रिंकल जी जब भी हम बार हटाते हैं, देखो बार वाले क्वेश्चन में सिंपल सी बात है, जब भी हम बार हटाएँगे तो जितने नंबर्स के ऊपर बार है उतने अपॉन में 9 लगाते हो आप, ठीक है। मान लो यहाँ पे 0.9 बार होता तो मैं उसको 9 अपॉन में 9 लिखता। अगर हमारे पास इस तरह से होता, लेट सपोज कि सॉरी हाँ 9 अपॉन में 9 ही बनना था, तो जेड 0.3 बार होता तो 3 अपॉन में 9 लिखना था उसको। 0.03 बार होता तो दैट इज इसको लिखता मैं 03 अपॉन में 99। तो ऐसे मतलब वो वे है उसको सॉल्व करने का। क्वेश्चन नंबर 14 है, इसको एक बार चेक कर लो, यही क्वेश्चन था और मुझे थोड़े से ऑप्शन बता दो, ठीक है, कि ऑप्शन आपके पास क्या क्या थे और कुछ वैल्यू और थी या नहीं थी, ठीक है, जल्दी से बताएँगे। क्वेश्चन नंबर 14 में कुछ चेंजेस थे या सेम क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर 14 कोई चेंजेस थे? और जिन्होंने लाइक नहीं करा है सेशन को, सेशन को लाइक कर लो, <clears throat> ठीक है। थोड़ा सा लेट आ रहा है एनालिसिस, बट आप ये देख लो कि आपके पास क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं आपको यहाँ पे सिर्फ इतना बताऊँ कि हाँ ये क्वेश्चन थे, इतने आए थे सिंपल इंटरेस्ट से, इतने आए थे कंपाउंड इंटरेस्ट से, मैं क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ, तो ऑब्वियसली टाइम लगना है उसमें, बहुत ज्यादा टाइम लगता है किसी किसी को रिकॉल करने में, तो वो फिर आ रहे हैं क्वेश्चन। 36%, 40%, 50%, 25% बिल्कुल सेम क्वेश्चन था, कोई चेंज नहीं है मतलब इसमें।
ओके, सो हमें ये पूछा कि find what percentage of new members are added to complete the work, तो नए मेंबर जो है वो कितने होने चाहिए। सो, देखो पहले तो हम क्या कर सकते हैं, अगर मान लो यहाँ पे टाइम अगर गिवन नहीं है, तो अगर मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर हमने 50% चेयर एक्स्ट्रा बनानी है तो 50% वर्कर भी एक्स्ट्रा चाहिए होंगे। सो, पहले अगर ओल्ड में हमारे पास हंड्रेड, 100 वर्कर थे तो न्यू में हमारे पास 150 वर्कर होने चाहिए। तो that mean extra worker हमें कितने चाहिए, हमें एक्स्ट्रा वर्कर जो है वो 50 चाहिए। बट अब उन्होंने ये कहा हुआ है कि जो न्यू वर्कर है ना वो 25% ज्यादा एफिशिएंट है, तो 50 तो हमें ओल्ड के अकॉर्डिंग चाहिए ना, तो न्यू कितने चाहिए? तो न्यू वर्कर जो है वो 25% ज्यादा एफिशिएंट है, यानी कि मैं अगर रेशियो निकालता हूँ ओल्ड वर्सेस न्यू का एफिशिएंसी का, तो ये आ जाएगा 100 और 125, यानी कि फोर रेशियो फाइव आना है। अब ओल्ड वाले की वैल्यू के अकॉर्डिंग 50 वर्कर चाहिए तो न्यू वाले के वैल्यू कितनी चाहिए? सो फोर एक्स की वैल्यू अगर 50 है तो न्यू वाले की वैल्यू कितनी आनी है? सो ये आ जानी है हमारे पास, आ, 250 अपॉन में 4, यानी कि 125 अपॉन में, आ, 2 आ जानी है। तो मुझे इतने चाहिए मतलब, ओके, सो एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग। अब जिसकी एफिशिएंसी है उसमें नंबर ऑफ वर्कर मुझे ज्यादा चाहिए, ओके सॉरी, ठीक है, जिसकी एफिशिएंसी कम है मुझे वर्कर, एक सेकेंड रुकेंगे जरा, ठीक है, मैं चेक कर लेता हूँ। सो यहाँ पे फोर रेशो फाइव तो एफिशिएंसी है, तो अगर हमें काम करवाना है तो नंबर ऑफ वर्कर किस रेशो में चाहिए, मतलब हमें चाहिए वो फाइव रेशो फोर में, मतलब इनके 5 और इनके 4 बराबर होंगे, तो इनके अकॉर्डिंग 50 वर्कर चाहिए फर्स्ट वाले के, ये एफिशिएंसी है, तो ये टोटल वर्कर किस रेशो में होने चाहिए, क्योंकि जिसकी एफिशिएंसी कम है वहां पे वर्कर ज्यादा चाहिए, तो मतलब मुझे न्यू के अकॉर्डिंग सिर्फ 40 वर्कर लाने हैं। तो हमें ये कहा है कि find what percentage of new members are added to complete the work. तो पहले मेरे पास 100 थे, अब मैंने 40 और ऐड करे, सो मैंने 40% ही ऐड करे हैं। अब मुझे एक बार ये बता दो कि ऑप्शन क्या-क्या थे, 36, 40, 50। अब देखो अगर ये क्वेश्चन है it should be 40%, क्योंकि अगर तो ये नहीं कहा होता कि वो 25% ज्यादा एफिशिएंट है, फिर तो हमने 50 और वर्क, अगर हमने 50% ज्यादा काम करना है तो 50% लोग भी ज्यादा चाहिए, तो अगर पहले 100 है तो 150 चाहिए, तो that mean 50% increase होने हैं। बट क्योंकि उनकी एफिशिएंसी में चेंज है, तो एफिशिएंसी पहले अगर मान लो ओल्ड और न्यू की 100 और 125 होगा, 25% ज्यादा है, सो मतलब फोर रेशो फाइव होगा, तो जो नंबर ऑफ मैन चाहिए वो फाइव रेशो फोर चाहिए। ओल्ड वाले के अकॉर्डिंग 50 लोग चाहिए तो न्यू वाले के अकॉर्डिंग 40 ही चाहिए होंगे, तो हमें 40% मेंबर ऐड करने और, ठीक है, सो it should be 40 अगर आपका ये क्वेश्चन था, ठीक है। सो I hope ये क्लियर होना चाहिए।
हाँ 40% आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। एक ये क्वेश्चन था 1.6 A is equal to 0.6 of B, then ये हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है B माइनस ए अपॉन में A प्लस B या B प्लस A, एक ही बात होगी। सो यहां से A अपॉन में B कितना आना है, 0.06 अपॉन में 1.6, यानी कि 6 अपॉन में 16 इंटू 10 अपॉन में 100। तो इसको मैं लिख सकता हूं 6 अपॉन में 160। यहां अगर मैं वैल्यू पुट करता हूं तो ये बनेगा 160 माइनस 6 अपॉन में 160 plus 6। So this is equal to 154 upon में 166। तो इसकी जो वैल्यू आ जानी है आपके पास कितनी आ जानी है, 77 अपॉन में 84। बाकी देख लेना जो भी वैल्यूज थी, ऑप्शन थे जिस तरह के, क्योंकि मेरे पास जिस हिसाब से फिर ये आना चाहिए। 83 आया, अच्छा सॉरी 83 आ गया, हाँ 2 से कट करा मैंने, so it should be 77 upon में 83, बिल्कुल सही। तो एक ये क्वेश्चन था, आई होप ये भी क्लियर होगा। तो 15 ही क्वेश्चन मेरे पास मैथ्स के आए हैं, बाकी जिसको भी जो भी क्वेश्चन याद आएगा, कोई भी क्वेश्चन अगर आपको याद आता है कि ये भी क्वेश्चन था तो मुझे प्रोवाइड कर देना टेलीग्राम के ऊपर, डेफिनेटली उसे डिस्कस कर लेंगे नेक्स्ट किसी शिफ्ट में, तो या फिर लास्ट जो हमारा सेशन रहेगा उसमें हम बचे हुए क्वेश्चन से कर लेंगे। अब थोड़े से रीजनिंग के क्वेश्चन थे, जैसे कि क्वेश्चन थे हमारे पास रीजनिंग के, क्वेश्चन नंबर 19, वेन डायग्राम बनाना था। सो वेन डायग्राम क्या बनेगा, सो कंप्यूटर स्किल्ड है, ग्रेजुएट है, एम्प्लॉयड है, तो कंप्यूटर स्किल्ड ग्रेजुएट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, एम्प्लॉयड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, ठीक है, सभी को क्लियर। नेक्स्ट हमारे पास है वुड है, वुडन ब्लॉक है, वुडन कॉक है। सो यहाँ पे क्या सिचुएशन बनेगी, अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जो वुडन ब्लॉक है वो वुड का ही होगा ना, ठीक है, ये अगर वुड है तो ये वुडन ब्लॉक है, और वुडन कॉक जो है वो एक क्या बोल सकते हैं, वो एक बर्ड है, ठीक है, मतलब वुड कॉक जो है वो वो वाला बर्ड है जो पेड़ों को कुतर सकता है, मतलब पेड़ों को कट कट करता रहता है वो वाला। So it should be this, ठीक है। सो ये बन जाना है। हाँ तीन क्वेश्चन बचे हैं, वो मुझे सेंड कर देना जो भी होंगे। जल्दी से लाइक कर लो, लास्ट वाले सेशन में ज्यादा लाइक थे, इस वाले में बहुत कम लाइक है अभी। अगला हमारे पास है एग्जामिनेशन, एग्जामिनी एंड इन्विजिलेटर है। सो इनमें से बताना है कि कौन सा आएगा। सो इसमें अगर आप देखेंगे तो एग्जामिनी अलग होगा, इन्विजिलेटर अलग होगा, और लेकिन वो एग्जामिनेशन में दोनों होंगे, ठीक है। एग्जामिनेशन में एग्जामिनी, एग्जामिनेशन में इन्विजिलेटर, बट एग्जामिनी अलग है, इन्विजिलेटर अलग है, ठीक है। सो इस तरह से बोल सकते हैं। तो आई होप ये क्लियर होना चाहिए।
चलिए नेक्स्ट हमारे पास है वुड पैकर था। वर्बल के आपके सारे क्वेश्चन आ जाने हैं, मधु जी थोड़ा सा रुकिए, अभी आ जाएंगे सारे। हमारे पास है काउ इज टू हर्ड, तो काउ के ग्रुप को हर्ड बोलते हैं, तो डॉल्फिन के ग्रुप को क्या बोलते हैं? Pod. So it should be POD, pod. So answer आ जाना है आपका ये। I hope ये भी क्लियर होगा। Brass, steel, silver and bronze है। सो इसमें कौन सा डिफरेंट है? ऑड वन आउट कौन है? सिल्वर जो है वो अलग है, क्योंकि सिल्वर जो है वो आपका मेटल में आ जाएगा, बाकी सारे जो है वो अलॉयज है। ठीक है, सो इस तरह से, तो I hope ये भी क्लियर होगा। नेक्स्ट हमारे पास है एथलीट, सिंगर एंड बॉय। यही वाला बता रहे हो ना, एथलीट, सिंगर एंड बॉय। तो एथलीट जो है वो सिंगर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। एथलीट बॉयज भी हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, मैन भी हो सकते हैं, वुमेन भी हो सकते हैं, गर्ल्स भी हो सकते हैं। So again intersection of all three. ठीक है, ये आ जाना है हमारे पास। Okay, very good. Woodpecker हो जाता तो सही हो जाता। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास है प्रिंसिपल। इसमें ऑड वन आउट बताना है, I think यही था ना, ऑड वन आउट ही पूछा था ना इसमें। तो principal is to school, soldier is to barrack, artist is to troupe, कुछ ऐसा ऐसा I don't know, मतलब सारी वैल्यूज नहीं है। I think soldier is to is to army भी लिखा हुआ था। तो अगर तो ये क्वेश्चन है then principal is to school, because बाकी सब मेंबर्स हैं लेकिन प्रिंसिपल हेड है स्कूल का। ठीक है, सो ये I hope आपको क्लियर होना चाहिए। Chimpanzees, gorilla, kangaroo and baboon है। सो इसमें कौन हो जाएगा? कंगारू डिफरेंट है, बाकी सारे जो हैं चिंपा चिंपांजी है, गोरिल्ला है, बैबून है, ये मंकीज के टाइप है, लेकिन कंगारू डिफरेंट हो गया। वॉर इज टू सोल्जर था, ओके, हाँ वो भी फिर मेंबर ही रहेगा मतलब। ठीक है, okay, warrior is to army था, चलो ठीक है, फिर वो भी then भी हमारा सेम ही आंसर रहेगा, फिर भी सेम ही रहेगा। Then ये वाला क्वेश्चन की मतलब रीअरेंज एंड आइडेंटिफाई करने के लिए आया था, पहले इसको रीअरेंज करना था, then बताना था ऑड वन आउट। तो Chinook, Rafale, Mirage and Sukhoi जो है, तो चिनूक जो है वो आप ये आपका डिफरेंट बन जाना है, बाकी सारे जो हैं ये आपके फाइटर प्लेन्स हैं, एयरक्राफ्ट्स हैं ये वाले, लेकिन चिनूक जो है वो कैरेज में यूज हो जाता है, तो वो थोड़ा डिफरेंट हो गया। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है Argentina is to Brazil, then Iran is to, तो इसका आंसर क्या हो जाना है? इसका आंसर हो जाना है इराक, क्योंकि ये है, ये दोनों नेबर हैं, मतलब इनकी बाउंड्रीज जो है वो टच करती हैं, तो एक दूसरे के नेबर्स हैं, तो ईरान और इराक जो है वो एक दूसरे के नेबर्स हैं। ठीक है, सो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चन थे, जो भी वर्बल के क्वेश्चन थे वो भी मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए। जो भी आपके पास इसके अलावा जो है Maths के 15 क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं और बाकी जो है फिर अब देखते हैं जैसे जैसे एक्स्ट्रा कोई क्वेश्चन मिलता है तो मैं बता दूँगा। ये वाला था आपका क्वेश्चन अमन जी, ठीक है, ये बन जाएगा। तो बाकी जो है कल कल मिलते हैं फिर आपसे दिन में। कल मेरी class immediately after the exam तो नहीं होगी, लेकिन जब भी होगी हम क्वेश्चन करेंगे, हम सॉल्यूशन करेंगे क्वेश्चंस का। तो लाइक जरूर कर लेना है। हाँ, चिनूक हेलीकॉप्टर है, बाकी सारे जो है वो एयरक्राफ्ट्स हो गए, सो उस बेसिस पे डिफरेंट हो गया। <coughs> तो बाकी जो है कल हम मिलते हैं आपसे, और लाइक कर लो जिन्होंने लाइक नहीं करा है, सभी लाइक करके जाना सेशन को। कल अगेन मिलते हैं। बाकी जिनका पेपर हो चुका है, होप सो बहुत अच्छा रहा होगा पेपर, क्योंकि अगेन अगर आप मुझसे पढ़े हैं बहुत सारे क्वेश्चन आपको एज इट इज मिले होंगे। और अगर आपका एग्जाम कल है तो बेस्ट ऑफ लक, परसों है तो अगेन कल वाले एनालिसिस आप देख सकते हो। हाँ, काफी ज्यादा इजी थी रीजनिंग सेकंड शिफ्ट में, ये तो था, ठीक है, सो बिल्कुल, तो ये था। तो फिलहाल फिर ऑफ करता हूं मैं इस सेशन को। बाकी मैंने सारे क्वेश्चन आपको एक बार बता दिए हैं। इसके अलावा किसी को भी कोई क्वेश्चन मिलेगा तो आपने एक काम करना है, टेलीग्राम पे career study चैनल पे मुझे career study सर्च करना, वहाँ पे आ, मुझे आप मैसेज कर सकते हो, या फिर आप at the rate career study live, ये मेरी आईडी है टेलीग्राम की, career study live, at the rate career study live, इस पे आप मुझे डायरेक्टली टेक्स्ट कर सकते हैं, तो वहाँ पे मुझे आप अपने क्वेश्चन भेज सकते हैं। जो भी आपके क्वेश्चन होंगे, कुछ आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलता है तो मुझे बता देना, ठीक है। सो बाकी कल मिलते हैं फिर आपसे, कल नया सेट होगा, नए शिफ्ट के क्वेश्चन होंगे, उनको करेंगे। लाइक करके जाना सभी सेशन को। तो फिलहाल सभी को मेरी तरफ से thank you. So stay safe, keep preparing. और वन मोर थिंग, अगर आप एनालिसिस कट ऑफ के बारे में बात कर रहे हैं, एक बार सारे सेट देख लेते हैं, क्योंकि सेट Shift 1 के कंपैरिजन में Shift 2 थोड़ी इजी थी, ठीक है। अब जीके मैंने देखा नहीं जीके कैसा था, अदरवाइज Shift 2 जो है वो थोड़ी सी ज्यादा इजी थी, मतलब ऐसे कि 2-3% ज्यादा इजी बोल सकते हैं। बाकी थोड़े से एक बार पेपर होने देते हैं, फिर डिसाइड करते हैं क्या रहेगा टोटल, ठीक है। सो फिलहाल करते हैं फिर इस सेशन को ऑफ। सभी को मेरी तरफ से thank you. Good attempt इसमें तो देखो सारे ही होने चाहिए थे, फिर भी अगर एक दो क्वेश्चन 15 तक तो होने चाहिए थे, इसमें 15-16 क्वेश्चन होने चाहिए थे। एंड uh, कल जिनका पेपर है मुझे क्वेश्चन जरूर सेंड करना, क्योंकि जब आप क्वेश्चन सेंड करोगे मैं तभी सेशन लेके आ सकता हूं। तो ठीक है, फिर मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। तो सभी को मेरी तरफ से thank you. So stay safe, keep preparing, have a nice.